हेलो ऑल तो देखिए HP TET की जो नोटिफिकेशन है, वो आउट हो चुकी है और जो हमारा एग्ज़ाम कंडक्ट होगा H P TET non medical का, वो जो है थर्टी फ़र्स्ट जुलाई को कंडक्ट होगा। तो चलिए अब बात करते हैं कि इसकी प्रेपरेशन कैसे की जाए ताकि जो एग्ज़ाम है वो फ़र्स्ट अटैम्प्ट में ही हमारा क्लियर हो जाए। तो देखिए, जो हमारा एग्ज़ाम होगा वो हमारा 150 मार्क्स का होगा, उसमें 150 ही क्वेश्चंस आएँगे और आपको स्कोर करना है 90 प्लस, ठीक है? 90 प्लस जो मार्क्स आएँगे वो उनका जो टेट है वो क्लियर माना जाएगा। तो इसमें जो सेक्शंस होती हैं टोटल फाइव हैं, देखिए, mathematics, physics, chemistry, H P G K के साथ इंडियन जी के भी आता है और साथ में करंट अफेयर के भी थोड़े से क्वेश्चंस आ जाते हैं और लास्ट सेक्शन है हमारी साइकोलॉजी। अब देखिए आपको मार्क्स लेने हैं नाइन्टी प्लस। तो देखिए आपको क्या करना है कि देखिए आपके वैसे नाइन्टी मार्क्स तो देखिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ से भी बन जाते हैं, ठीक है, लेकिन अब ऐसा सभी के साथ नहीं होता कि उनके जो है हर एक क्वेश्चन जो है क्या होगा, सही होगा, राइट। तो उसके बाद आपके पास दो सेक्शंस और होती हैं, जीके की और साइकोलॉजी की। तो अब सबसे पहले बात करेंगे मैथमेटिक्स की। तो देखिए मैथमेटिक्स में मैक्सिमम जो है आप थर्टी भी ले सकते हो या फिर ट्वेंटी सेवन तो डेफिनेटली ले सकते हो, ठीक है, क्योंकि क्या है कि जो मैथ्स है वो आपका टेंथ तक का आएगा मैक्सिमम और उसके बाद जो बाकी क्वेश्चंस आएँगे वो प्लस वन और टू से आएँगे। प्लस वन टू से हर एक टॉपिक से हमें क्वेश्चन नहीं आएगा। हमें कहाँ से क्वेश्चन आता है देखिए, परमुटेशन कम्बिनेशन से, डिफ्रेंशिएशन से एक आएगा, इंटीग्रेशन से एक आ जाएगा। इस तरह से कुछ सेलेक्टिव टॉपिक्स से ही जो है हमें प्लस वन टू से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो आपको जो है प्लस वन टू को कंप्लीट पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। आप क्या करोगे, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर निकालोगे, उसमें देखना कि प्लस वन टू से किस तरह का जो है क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, तो वो टॉपिक्स आपको प्रिपेयर करके जाने हैं, ठीक है। ईजी ही क्वेश्चन आता है वहाँ से भी। और बाकी आपको क्या है टेंथ तक का जो सिक्स टू टेंथ है वहाँ से जो है आपको मैथ्स आ जाएगा। फिर नेक्स्ट बात आती है हमारी फिजिक्स की। तो जो फिज़िक्स होता है वो आपको प्रिपेयर करना होता है प्लस वन टू का, ठीक है। तो प्लस वन टू की अभी देखिए आपके पास टाइम है तो आप उसको डिटेल में भी पढ़ सकते हो, लेकिन अगर टाइम ना रहे तो सबसे इजी मेथड होता है कि जो बुक्स हैं उनमें जो चैप्टर का लास्ट में जो हमें समरी दी होती है उसको पढ़ के जाइए, ठीक है। वहाँ पे आपको फॉर्मूला मिल जाएगा, उस चैप्टर में क्या क्या था वो सब कुछ वहाँ पे दिया होता है लास्ट में, ठीक है। और वहाँ पे जैसे कोई वैल्यूज़ पूछ ली जाती हैं, ठीक है, तो वो भी आपको पता होनी चाहिए, जैसे कि ग्रेविटेशनल कांस्टेंट हो गया, ऑर्बिटल वेलोसिटी हो गई या फिर एस्केप वेलोसिटी हो गई, ठीक है। इस तरीके से जो है इन सब कांस्टेंट की जैसे वैल्यू भी कई बार पूछ ली जाती है। तो आपका क्या है, बाकी अगर क्वेश्चन आएगा तो क्या है कि अगर आपके पास फॉर्मूला होगा तो आप उस फॉर्मूला से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है? तो इस तरीके से आप जो फिजिक्स है उसमें भी आप अच्छे से स्कोर कर सकते हो। नेक्स्ट बात आती है हमारी केमिस्ट्री की। तो देखिए केमिस्ट्री का क्या है कि केमिस्ट्री एक तो है आप केमिस्ट्री की बुक्स पढ़ लीजिए, या सेकंड है कि जो हमारी लूसेंट की बुक आती है जनरल साइंस की, वहाँ पे जो केमिस्ट्री सेक्शन होती है, आप उसको पढ़ के जाइए तो वहाँ से भी देखिए क्वेश्चंस आते हैं। क्योंकि केमिस्ट्री इसमें कैसी पूछी जाती है, देखिए जैसे आइसोटोप हो गया, फॉर्मूलाज हो गए जैसे प्लास्टर ऑफ पेरिस के या फिर बेकिंग सोडा, इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं। बाकी मैं आपको सुजेशन दूंगी कि जो केमिस्ट्री की जो हमारी प्लस वन की बुक होती है, ठीक है, तो उसमें देखिए ऑर्गेनिक पार्ट जो है हमें बेसिक्स आएगा, बाकी जो हमारा इनऑर्गेनिक पार्ट है उसको आप वहाँ से कंप्लीट करके जाइए, क्योंकि जो हमारा वहाँ पे एक चैप्टर होता है जिसमें वो electron affinity, electron gain enthalpy वगैरह होती है, आयोनाइजेशन एनर्जी होती है, वहाँ से जो है क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम पूछे जाते हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे जो एक्सेप्शंस होती हैं ना वो चीज़ें जो है इसमें जो है डायरेक्ट पूछ ली जाती हैं। तो केमिस्ट्री आपकी इस तरीके से जो है क्लियर हो जाएगी। नेक्स्ट आता है जीके। तो देखिए जीके अब आप जीके आपका हिमाचल का आएगा, इंडियन जीके होगा, करंट अफेयर होंगे, तो इन सबको अगर आप ना कर पाओ तो इससे अच्छा है कि आप एच पी जी के जो है करके जाओ, क्योंकि जो एच पी जी के है टेन मार्क्स का तो डेफिनेटली आता ही आता है, ठीक है। तो आप जो है एच पी जी के को करोगे तो आपके टेन मार्क्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो देखिए लास्ट हमारी जो सेक्शन है वो है हमारी साइकोलॉजी। तो एक तो होता है कि देखिए आप क्या कीजिए कि बीएड की बुक्स हैं, वहाँ से आपको आपने जो पढ़ा है वो हो गया। बाकी ये है कि अगर आपको जो है टाइम हो चुका है, ठीक है, बीएड किए हुए, तो आपके लिए बेस्ट है कि जो यूट्यूब पे वीडियोस आती हैं, देखिए एक जैसे लॉन्ग वीडियोस बनाई होती हैं, ठीक है, वन शॉट वीडियो बनाई होती है साइकोलॉजी की, वो जो है बेस्ट होती हैं। मतलब जो कि ऐसा नहीं है कि जो एक घंटे की वीडियो होगी, लेकिन जो जिनमें देखिए टू या थ्री आवर्स की जो वीडियोस होती हैं उनमें जो है साइकोलॉजी को मैक्सिमम जो है कवर कर लिया गया होता है और उसमें मैक्सिमम मेन चीज़ें जो है बताई होती हैं, तो वहाँ से जो है बहुत सारे क्वेश्चन हमें जी इसमें जो टेट है उसमें देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके से क्या है कि आप इस तरीके से अगर तैयारी करोगे तो आपका टेट जो है डेफिनेटली क्लियर होगा, ठीक है। बाकी अगर आपको देखिए अगर मैथ्स और फिज़िक्स से रिलेटेड कुछ टॉपिक्स अगर आपको समझ ना आए तो आप जो है कमेंट सेक्शन में बता सकते हो और मैं जो है उन पे जो है वीडियोस बना सकती हूँ, ठीक है। तो कुछ वीडियोस मैंने देखिए मैथमेटिक्स की बनाई हुई हैं, तो आप उनको भी ज़रूर देखना, तो उनसे भी आपको जो है बहुत सारी हेल्प मिलेगी। और एक और एडवाइस है कि जो क्वेश्चन पेपर हैं प्रीवियस ईयर्स के जितने भी, आप उनको ज़रूर सॉल्व कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। बाकी जो मेरा चैनल है उसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इस चैनल पे देखिए HP TET NON-MEDICAL से रिलेटेड जो वीडियोस हैं वो अपलोड करती रहूँगी। इन फ्यूचर मैं टीजीटी कमीशन से रिलेटेड टॉपिक्स भी इस पर अपलोड करूँगी, तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.